नमस्कार, मैं सुमंत कश्यप, ASTRO-VASTU कंसल्टेंट, अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूँ। आज की इस वीडियो में हम PREDICTIVE ASTROLOGY और उसमें भी खासकर KP ASTROLOGY के द्वारा चर्चा करेंगे और इसमें हम बताएँगे, जैसा कि मैंने कुंडली में यहाँ लिख भी दिया है, इस कुंडली विश्लेषण के दौरान आप जानेंगे LOVE,SEX एंड धोखा। ये नाम मैंने इसलिए दिया है क्योंकि ये कुंडली इस नियम को बहुत ही अच्छे तरीके से समझाती है। ऐसे कहें कि इन टॉपिक पे ये बहुत ही जबरदस्त उदाहरण है। ये कुंडली एक महिला की कुंडली है और आपको सब कुछ मिलेगा, यानी विवाह हुआ, तलाक हुआ, मल्टीपल प्रेम संबंध रहे, प्रेमी ने धोखा दिया, गर्भपात हुआ, सब कुछ मिलेगा। फिर दूसरा विवाह भी हुआ। आखिर ऐसा क्यों, क्या रीजन है, आइए जानते हैं। सबसे पहले जब कुंडली आपके सामने आए तो आपको ये देखना कि विवाह हुआ, यानी विवाह का योग है या नहीं। तो हमें देखना होता है सातवें भाव के सब लॉर्ड को। सातवें भाव का सब लॉर्ड मर्क्यूरी है और यह सातवें में बैठा है। विवाह का प्रॉमिस हो गया, यानी इनकी शादी होगी, इसमें कोई समस्या नहीं है। दूसरा, विवाह का प्रॉमिस हो गया, अब वैवाहिक जीवन कैसा होगा? तो वैवाहिक जीवन के लिए हमें सातवें के सब लॉर्ड मर्क्यूरी और मर्क्यूरी का नक्षत्र देखिए सूर्य, इसको देखना होता है। तो सूर्य बैठा है छठे में और इसकी राशि है दसवें में, यानी छह और दस भाव से संबंध बन गया। सूर्य का संबंध बना छह और दस से। ये क्या बताएगा? सातवें के सब लॉर्ड का सातवें में बैठना, यानी सातवें के सब लॉर्ड मर्क्यूरी, इसका सातवें में बैठना यह बताता है कि विवाह होगा। और सब लॉर्ड का जो नक्षत्र लॉर्ड है, यानी मर्क्यूरी का जो नक्षत्र स्वामी सूर्य है, इसका छठे और दसवें भाव से संबंध बताता है कि मैरिड लाइफ सही नहीं रहेगी, अलगाव होगा, तो इसलिए इनका तलाक हो गया। अब तलाक के बाद अगला मैटर आता है प्रेम संबंध का। पांचवे का सब लॉर्ड देखिए शुक्र है। पांचवे का सबलॉर्ड जब शुक्र होता है तो ऐसी ही स्थिति बन जाती है कि चलो लग रहा है मैक्सिमम सिचुएशन में कि प्रेम संबंध होंगे। इसके साथ साथ यदि आपको KP INTERLINKS आती है तो आप यहाँ से देख सकते हैं KP INTERLINKS के द्वारा पांचवे के सबलॉर्ड यानी वीनस का संबंध लिंक के द्वारा सातवें भाव, आठवें भाव, नौवें भाव और तीसरे भाव से बन रहा है। यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ, आप इसको देख लेंगे। KP INTERLINKS इसके थ्रू संबंध बन रहा है। पांचवे तो में है ही, पांचवा का सबलॉर्ड का ही इंटरलिंक आप देख रहे हैं, तो इसका संबंध बन रहा है आपको सातवां, आठवां, नौवां, सात, आठ, नौ, साथ ही साथ तीसरे से तीन। तो पांचवे का लिंक बनना सातवें से क्या बताता है? पांचवें भाव के सबलॉर्ड का सातवें से जब लिंक बनता है, यानी पांच का लिंक सात से, तो ये बताता है सेक्सुअल रिलेशन। साथ ही पांचवें का लिंक आठवें से क्या बताता है? ABORTION. और साथ ही साथ यदि इसमें मर्क्यूरी ऐड हो जाएगा, यानी इसमें आप ऐसे कर लें प्लस मर्क्यूरी, तो ये मल्टीपल ABORTION. तो देख लीजिए, जो पांचवे का सबलॉर्ड शुक्र है, इसका नक्षत्र मर्क्यूरी बना हुआ है। लेफ्ट तरफ में आप देखिए प्लेनेट एंड कस्प डिटेल में बाएं तरफ में, तो जहां वीनस है इसका नक्षत्र यानी स्टार लॉर्ड वाले कॉलम में आप आएंगे तो मर्क्यूरी दिखेगा। तो मर्क्यूरी यहाँ संबंधित हो गया, यानी पांचवे का आठवें के साथ लिंक ABORTION को बताएगा, मर्क्यूरी जुड़ेगा तो मल्टीपल ABORTION को बताएगा। साथ ही साथ एक बात और इसकी ये रिजल्ट देगा, मल्टीपल सेक्सुअल रिलेशन।
या यूँ आप कह सकते हैं कि सेक्सुअल रिलेशन के ही संबंध जुड़ेगा उसी के लिए। पांचवे का तीसरे के साथ लिंक बताएगा अपने जानने वाले नजदीकी आदमी के साथ, जो आपका नजदीकी है वही उसी के साथ आपका संबंध बनेगा। फिर पांचवे का नौवें का साथ लिंक वो आपको भरोसा में लेगा और भरोसे में लेने के बाद बाकी चीजें होंगी। अब यहाँ पे बात उठती है कि वह नजदीकी आदमी है, आपने उसको भरोसे, सॉरी, उसने जो आपका वो पार्टनर है वह आपको भरोसे में लिया, सेक्सुअल रिलेशन भी बना, मल्टीपल ABORTION भी हुआ, तो शादी क्यों नहीं हुई? तो शादी ये चीजें तो कुंडली में लिखी होनी चाहिए। तो जब तक पांचवे का संबंध, पांचवा प्यार का है, लेकिन शादी के लिए सातवां भाव है, तो सातवें का संबंध पांचवे से बनना चाहिए ना। सेवेंथ का जो सबलॉर्ड है उसको तो बताना चाहिए पांचवे से, तब ही लव मैरिज होगा। यहाँ पे समझ लीजिए, फिर से कंफ्यूज आप मत होइएगा। सातवें कस्प का संबंध जब पांचवे से बनेगा तब बराबर होगा लव मैरिज, ठीक है। और पांचवे कस्प का संबंध सातवें से बनेगा तो क्या होगा? बराबर होगा सेक्सुअल रिलेशन। समझ में आया? तो यहाँ पांचवे कस्प का संबंध सातवें से बन रहा है, सातवें वाला अभी हमें चेक करना है। सातवें का सबलॉर्ड आप देखेंगे सबलॉर्ड वाले कॉलम में तो मर्क्यूरी है, ठीक। अब मर्क्यूरी का संबंध क्या पांचवे से बन रहा है? यहाँ पे आ जाइए, प्लेनेट और स्टार लेवल पे देखिएगा, मर्क्यूरी सात आठ ग्यारह छह और दस, इसमें पाँच नहीं है। जब यहीं से नहीं मिला और साथ ही साथ छठे से बन जाएगा तो प्रॉब्लमेटिक हो ही गया। तो इस स्थिति में क्या होगा? विवाह नहीं होगा। दूसरा, पांचवे का सबलॉर्ड वीनस है या पांचवे का सबलॉर्ड कोई भी प्लेनेट हो, उसमें जब पाँच सात बारह का कॉम्बिनेशन आएगा, कौन सा कॉम्बिनेशन, ध्यान से देखिए, फाइव सेवन ट्वेल्व अंडरलाइन कर दिया, तो प्यार के नाम पर धोखा होगा और सेक्सुअल रिलेशन बनाया जाएगा, जो कि यहाँ मिल गया। ये इधर जो आपने रूल पढ़ा है यहाँ, ये KP INTERLINKS का है, और यहाँ भी हमने यहाँ आप देख चुके, यहाँ भी मैंने प्रूफ कर दिया है। और ये जो रूल है लेफ्ट तरफ में नाड़ी सिग्निफिकेटर्स में, ये KP ASTROLOGY का रूल है, और इस KP ने भी प्रूफ कर दिया। पाँच सात बारह धोखा होना, पांचवे के सबलॉर्ड का सातवें से जुड़ना, यानी सेक्सुअल रिलेशन को बताना। अगली बात आते हैं, क्या इनका, चूंकि एक बार तलाक हो चुका है, दूसरा विवाह होगा? तो दूसरा विवाह भी इनका हो गया है, लेकिन आप देखेंगे कैसे, सिंपली मैरिज का प्रॉमिस है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई इशू नहीं है। जो करंट का रनिंग महादशा चल रहा होता है, उस महादशा में विवाह से संबंधित कोई भी भाव आ जाना चाहिए, यानी दूसरे विवाह के लिए कोई प्रॉमिस देखने की आवश्यकता नहीं है। और सबसे बड़ी बात, जैसे ही सातवें का सबलॉर्ड आपको ड्यूअल प्लेनेट दिखता है मर्क्यूरी, तो आप समझ लीजिए कि ये कहीं ना कहीं मल्टीपल रिलेशन को बताता है। पहला स्थिति तो ये यहीं से क्लियर कर देता है। तो सातवें का सबलॉर्ड आपको मर्क्यूरी भी दिखा, सातवें का सबलॉर्ड मर्क्यूरी, ये ड्यूअल प्लेनेट है। और साथ ही साथ जिस महादशा में देखना हो, चूंकि इनकी शादी हो चुकी है और दूसरी शादी का तो मुझे पता नहीं कि किस टाइम हुआ है, मैंने पूछा भी नहीं है। तो सातवें के सबलॉर्ड मर्क्यूरी हो या जुपिटर हो या मर्क्यूरी और जुपिटर से संबंधित हो, तो दूसरे विवाह की या मल्टीपल रिलेशन की संभावना बन जाती है। चेक कैसे करेंगे? जो महादशा अंतर्दशा चल रही हो उसमें विवाह का प्रॉमिस होगा तो विवाह हो जाएगा। ऐसा कोई चार्ट आता है तो मैं दूसरे विवाह का, वैसे मैंने अपने यूट्यूब पर डाला भी है, यूट्यूब वीडियो पे आप देख लेंगे, है जहां तक मुझे याद आ रहा है मैंने डाला भी है तलाक का और उसका भी। ये काफी इंटरेस्टिंग चार्ट है।
और इसलिए मैंने सोचा कि आप सबको दूं, आप इसको सीखें, बहुत अच्छा है। अभी मेरा प्रेजेंट में PREDICTIVE ASTROLOGY का वर्कशॉप चल रहा है। One to One बेस पे भी आप PREDICTIVE ASTROLOGY या KP और KP INTERLINKS दोनों अलग-अलग COURSES हैं। KP and KP INTERLINKS में कंप्लीट प्रेडिक्टिव टेक्निक आपको बताई जाएगी और PREDICTIVE ASTROLOGY में KP KP INTERLINKS के अलावा ज्योतिष की वैदिक पद्धति को भी हमने शामिल किया है। कुंडली विश्लेषण के साथ जो उपाय होते हैं उसको भी मैं प्रेडिक्टिव में सिखाता हूँ। प्रेडिक्टिव का वर्कशॉप चल रहा है, आप One to One भी चाहें तो सीख सकते हैं। इसका फी भी मैं यहाँ पे बता देता हूँ, जो लोग देखेंगे फिर बाद में उनको समस्या ना हो फिर उसको क्लियर करने में। आइए एक मिनट देखते हैं। यहाँ मैंने लिख दिया है PREDICTIVE ASTROLOGY COURSE है, इसका वर्कशॉप में फी इकतीस हजार रुपये है। One to One करेंगे तो इक्यावन हजार रुपये है। कोर्स समाप्त होने के बाद चार महीने का प्रैक्टिस सपोर्ट है। KP और KP INTERLINKS अभी One to One ही चल रहा है, कोई इसका ग्रुप अभी नहीं बना, One to One ही लोग सीख रहे हैं। और इसकी फी आपको इकतालीस हजार रुपये देनी होगी। और इसमें भी कोर्स खत्म होने के बाद जो भी आपका कोर्स चले, तीन महीने चले, चार महीने चले, पाँच महीने भी चले, कोई इशू नहीं है, टाइमिंग की कोई समस्या नहीं है। अल्टरनेट डे पे क्लास होता है, क्लास की रिकॉर्डिंग भी मिलती है प्रेडिक्टिव में और KP में, ADVANCE ASTRO-VASTU में नहीं मिलती है, क्योंकि लोग वीडियो बेचना चालू कर दिए थे इसलिए। तो हमने पहले जो हम ADVANCE ASTRO-VASTU में चालीस दिन का प्रैक्टिस सपोर्ट देते थे, उसे हमने बढ़ा के दो महीने का कर दिया। चूंकि अब वीडियो नहीं देता हूँ इसलिए एक महीने क्लास का और दो महीने का प्रैक्टिस सपोर्ट। आप यदि ADVANCE ASTRO-VASTU सीखते हैं तो क्लास खत्म होने के बाद दो महीने का प्रैक्टिस सपोर्ट मिलेगा और उस समय आप जो टॉपिक जब चाहें आप मुझसे जूम पे फिर से दोबारा पढ़ सकते हैं। बाकी KP INTERLINKS और प्रेडिक्टिव का वीडियो आपको दिया जाएगा। बने रहिए कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियोज के साथ, जल्द ही मिलते हैं।